रामविलास पासवान जी इन चुनावों में नहीं रहेंगे ऐसा किसी ने सोचा नहीं था, लेकिन शायद उसका सबसे बड़ा दर्द एक बेटा ही महसूस कर सकता है जिसे एक दोहरा दायित्व इस समय निभाना पड़ रहा है। आज की पूजा बहुत महत्वपूर्ण होती है कर्मकांड के हिसाब से, संस्कारों के हिसाब से, लेकिन आपका दिमाग दो जगह बंटा रहेगा, एक जो उनका लक्ष्य था और एक जो उनकी मुक्ति।
उनका लक्ष्य भी था और उनका आखिरी सपना, अंतिम इच्छा। मुझे याद है कि पापा से जब तक मेरी बात होती थी, till the time he was not ventilated and he was talking and he was speaking, तो हम लोग घंटों घंटों बैठ के हम लोग यही सारी बातें करते थे। uh, मुझे याद है कि जिस दिन मैंने फैसला लिया था, क्योंकि उससे एक दिन पहले ही पापा ने मुझे कहा था कि तुम डर क्यों रहे हो अकेले जाने से, अ, 2005 में देखो मुझे कोई डर नहीं था, मैंने अकेले निर्णय लिया और मैं गया, और तुम तो अभी जवान हो, तुम क्यों डर रहे हो, क्यों बार बार बैठकें कर रहे हो, ये कर रहे हो, क्योंकि हम लोग संसदीय बोर्ड और ये सब बैठकें, राउंड्स ऑफ मीटिंग हम लोग की हुई थी। तो पापा यही कहते थे कि अकेले निकलो और अकेले चलने से कभी डरो नहीं, अगर तुम्हारी राह सही है, तुम्हें अगर विश्वास है उस पर, कल को ये नहीं होना चाहिए कि किसी निर्णय को लेकर तुम पछताओ कि तुमने उस वक्त वो वक्त था और तुमने वो निर्णय नहीं लिया। अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें लेना चाहिए तो तुम्हें ज़रूर ये फैसला लेना चाहिए। और मुझे याद है कि उसके एक दिन दो दिन के बाद ही पापा वॉज वेंटिलेटेड, एंड वही समय था जब मुझे फैसला लेना था, और उस दिन पापा से बात नहीं हो पा रही थी, और उस दिन समझ में नहीं आया मुझे कि मैं कहाँ जाऊँ, किससे बात करूँ। पापा ही बोल रहे थे इस फैसले को लेने के लिए, आज जब लिया तो उनको मैं बताऊँ कैसे। तो मॉम ने बोला कि नहीं जाओ पापा के पास जाओ, बेहोश हैं पर सुनेंगे समझेंगे सारी बातें, he will give you some sign. तो उस रात मुझे याद है कि लंबे समय तक, घंटों तक पापा का हाथ यूं हाथ में पकड़ के उनके बेड के पास मैं बैठा रहा और उनको सारी बातें मैंने बताई कि क्या कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ। एंड I know कि वो मेरे साथ हैं, खुश होंगे, उनको इस बात का गर्व ज़रूर होगा कि उनके बेटे में इतनी हिम्मत है उन्हीं की तरह कि 2005 में जैसे उन्होंने फैसला लिया, मैंने भी वही फैसला लिया। और बस उम्मीद करता हूँ उनके आशीर्वाद से मेरा फैसला सही भी रहेगा।
आपने कहा कि ऐसे समय पर जब उन्हें साथ रहना चाहिए था, वो अकेलेपन का डर आपको इस समय लग रहा है, क्योंकि न सिर्फ पिता गए बल्कि बहुत टफ आपने डिसीजन लिया कि गठबंधन के बिना जाऊंगा।
डर नहीं है, ईमानदारी से बोलूँगा, डर 1% का नहीं है। उनकी कमी बहुत खलती है। मैं अभी भी कभी भी अगर अकेला महसूस करता हूँ तो पापा की तस्वीर के पास जाके बैठता हूँ, उनको सारी बातें बताता हूँ, रोज़ करता हूँ, रात में बैठ के घंटों उनकी बात, बा, बातें करता हूँ। तो अकेलेपन का डर नहीं है, मुझे पता है कि वो हमेशा मेरे साथ हैं, उनकी कमी ज़रूर महसूस होती है बहुत ज़्यादा।
लेकिन पार्टियां नहीं हैं, आपको इस समय एक दोहरा जीवन जीना है कि अपना पर्सनल लॉस भी है लेकिन पार्टी को भी देखना है, क्योंकि चुनाव का समय है, बहुत सारे कार्यकर्ता उम्मीदवार सब आपकी तरफ देख रहे हैं। ऐसे में वो अकेलापन जो जिस पार्टी के लिए आप कहते हैं कि आप खड़े हैं, भले ही गठबंधन में नहीं, वो आपको वोट काटने वाला कह देती।
दुख है मुझे इस बात का, नाराजगी नहीं है। और नाराजगी इसलिए नहीं है श्वेता जी क्योंकि मुझे पता है कि आवाज़ भले उन नेताओं की है पर वो शब्दावली कहाँ से आ रही है, वो सोच कहाँ से आ रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी और जो भी उनकी कार्यशैली को जानता है वो इस बात को अच्छी तरीके से जानता है कि मुख्यमंत्री खुद कभी कुछ नहीं कहते, वो दूसरों से बुलवाते हैं। उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आपने देखा होगा जब सुशील मोदी जी के साथ वो बैठे थे तो मुख्यमंत्री जी सुशील मोदी जी को कह रहे थे थोड़ा और क्लियर करके बोलिए, थोड़ा और क्लियर कीजिए इसको, तो वो दूसरों से वो कहलवाते हैं। ये मुख्यमंत्री जी की कार्यशैली रही है। तो जितने भी नेता इन तमाम बातों को कह रहे हैं, मेरी उनके प्रति कोई नाराजगी नहीं है, दुख है। अभी दस दिन भी नहीं हुए जब पापा को ये सब श्रद्धांजलि दे रहे थे, इतनी अच्छी अच्छी बातें कह रहे थे, इतने भावनात्मक ट्वीट्स कर रहे थे, सब कर रहे थे, और आज दस दिन भी नहीं बीते और ये उन्हीं की बनाई हुई पार्टी को वोट कटवा कह रहे हैं, इस तरीके की शब्दावली का इस्तेमाल कर रहे हैं। दस दिन पहले तक यही लोग मेरे कंधे पर हाथ रखकर मुझे आशीर्वाद दे रहे थे, मुझे आ, मुझे आगे बढ़ने के लिए दिलासा दे रहे थे, हौसला दे रहे थे, और आज मुझे बस दुख इस बात का है कि पापा जहाँ पे भी होंगे उनको ये सुन के नहीं अच्छा लगेगा। देखिए, हर हर कोई अपनी पार्टी से जुड़ा होता है और पापा ने मुझे सिखाया और मैं मानता हूँ मेरी पार्टी मेरी माँ है, और आप अगर उनके लिए अगर आप इस तरीके के शब्दों का प्रयोग करें, आप बोलिए ना, आप मेरी नीतियों से शायद सहमत नहीं हो सकते, मुझ पे नीति को लेकर जितनी मेरी आलोचना करनी है कीजिए, बोलिए कि मेरा Bihar first Bihari first vision document सही नहीं है, बोलिए कि मेरी कार्यशैली सही नहीं है, बोलिए कि मेरा शिष्टाचार सही नहीं है, पर इस तरीके से सीधा आरोप लगाना, अगर इतने ही वोट कटवा थी हमारी पार्टी तो क्यों आपने 2014 से लेकर अभी तक हम लोग को साथ रखा, क्यों 2015 में हर मंच पर आपने हम लोग को घुमाया, क्यों 2019 में पापा प्रधानमंत्री जी nitish kumar जी क्यों हर मंच एक साथ इन्होंने साझा किया, सारी जगह इन्होंने इकट्ठे भाषण दिए। आज जब मैंने आपके और आपके भी नहीं, मैं तो भारतीय जनता पार्टी का, और देखिए मैं ईमानदारी से बोलता हूँ, लोग मुझे बोलते हैं कि शायद मैं मैं उस शब्द का इस्तेमाल नहीं करूंगा, बट लोग बोलते हैं कि मैं किसी को मक्खन लगाने की परिकाष्ठा मैं पार कर रहा हूं जब मैं प्रधानमंत्री जी के लिए मैं बोलता हूं कि मैं उनका हनुमान हूं या मेरे दिल में वो बसते हैं। पर मैं और क्या करूंगा श्वेता जी, जब कोई नहीं था मेरे पास, प्रधानमंत्री उस वक्त मेरे साथ खड़े हुए थे। जब मैं अकेला हॉस्पिटल में आईसीयू के कमरे के बाहर खड़े होकर जब मैं रोता था तो उस वक्त से प्रधानमंत्री जी का मुझे फोन आता था। कोई दिन ऐसा नहीं है जब दिन में दो बार प्रधानमंत्री जी ने मुझे फोन नहीं किया। पिताजी की अंतिम यात्रा में जिस तरीके से उन्होंने पिताजी को सम्मान दिया, जयप्रकाश जी के बाद कहा जाता है कि पापा ही एक ऐसे हैं जिनको इस तरीके से मिलिट्री ऑनर मिला, तो जो सम्मान प्रधानमंत्री जी ने दिया, मैं कैसे आज मैं उनके खिलाफ बोलने लग जाऊं और मैं क्यों बोलूं उनके खिलाफ?
प्रकाश जावड़ेकर बिना मोदी जी के जानकारी में ऐसी बात कह सकते थे?
देखिए, मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा और मैं ईमानदारी से बोलता हूं और आपके चैनल के माध्यम से आज मैं तमाम इन नेताओं को मैं स्वतंत्र भी करता हूं कि जितना बोलना है आप अपना गठबंधन धर्म निभाइए और मेरी वजह से किसी धर्म संकट में कोई ना पड़े, क्योंकि मुझे पता है कि ये राह मैंने खुद चुनी है, कठिन डगर है, पर ये मैंने खुद ही चुनी है और इसके लिए मैं किसी को मैं दोषी भी नहीं ठहरा सकता, मैं ये उम्मीद भी नहीं रख सकता, ये उम्मीद रखना भी मेरे लिए गलत होगा कि भैया जिनके जिनसे अलग होकर मैंने राह चुनी है, उनके खिलाफ नहीं हूं मैं, बट उनसे अलग होकर मैंने राह चुनी है और वो जिनके साथ है मैं उनके खिलाफ हूं। तो इसलिए मैं किसी को भी मैं ये दोष नहीं दूंगा, जिनको जितना बोलना है, बल्कि आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री जी की भी सभाएं हैं और मैं आपके माध्यम से मैं ये भी स्पष्ट करता हूँ कि वो भी किसी तरीके के धर्म संकट में नहीं पड़े, अपना पूरी तरीके से गठबंधन धर्म निभाएं और उनको जो उचित लगता है और उनके उचित लगने में और मुख्यमंत्री जी को संतुष्ट करने में अगर आदरणीय प्रधानमंत्री जी को मेरे खिलाफ उनको भी अगर शब्दों का इस्तेमाल करने की जरूरत पड़े जरूर करें और तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेता करें। बस शब्दावली थोड़ी सी ठीक रखें, पापा नहीं है तो वोट कटवा जरूर चुभता है।